Hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और अभी है रात का टाइम, आज का वीडियो मैं अभी रात से स्टार्ट कर रही हूँ और मैं बना रही हूँ खाना। तो आज खाने में नॉनवेज बन रहा है, चिकन बन रहा है। तो उससे पहले मैंने पापड़ सेक लिए हैं और यहाँ पर आधा किलो करीब चिकन है। और ये मतलब जैसा मैं बनाती हूँ वैसा ही आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। मुझे पता है कि काफ़ी लोगों को पसंद आएगी ये वीडियो और काफ़ी लोगों को नहीं भी आएगी। तो देखिए जैसा भी रहता है ना, मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। मेरे सिंपल सी व्लॉग होते हैं, डेली जैसा भी आ, बनता है या जो भी करती हूँ तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और मैं पूरी उम्मीद करूँगी कि आप लोग प्लीज़ मुझे सपोर्ट करेंगे और आ, मेरे चैनल को अगर नए आते हैं ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लिया करें और थोड़ी बहुत वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दिया करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैं पहले थोड़ा सा मैंने तेल लिया है और फिर इसके बाद मैंने थोड़ा सा इसको फ्राई कर लूँगी पहले, आ, तेल में फ्राई कर लूँगी। और इसके बाद मैं यहाँ पर जब तक ये फ्राई हो रहा है तब तक मैं यहाँ पर मसाला बनाने की तैयारी कर ले रही हूँ। तो मसाले में मैं प्याज मैंने लिया है, छोटे छोटे साइज़ के प्याज हैं ये, बहुत ज़्यादा नहीं है, तो ये होंगे लगभग दो बड़े साइज़ के प्याज के करीब होंगे, तो इसीलिए ये छोटे वाले हैं। तो इसमें मैं अदरक लहसुन की जो पेस्ट है वो डाल रही हूँ, मतलब अदरक का जो पेस्ट है वो मैं डाल दूँगी एक चम्मच भर के। और ये बस ख़त्म ही होने वाला है, एक दो दिन और चलेगा और ख़त्म हो जाएगा, फिर मैं दूसरा बना कर रखूँगी। और जो अदरक सॉरी जो मैंने लहसुन सूखा वाला पीस के रखा होता ना, वो मैंने अभी डाल दिया है। तो कभी-कभी क्या होता है ना, मेरे पास अगर ऐसी चीज़ें रखी होती है तो मैं फटाफट से आ, काम चला लेती हूँ। अभी मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं था और काम करते करते टाइम हो जाता है, तो इसीलिए मुझे ये चीज़ें तैयार करके रखनी पड़ती हैं। तो बस यहाँ पर मैं आ, मैंने मसाला भी पीस लिया है और उसके बाद ये यहाँ पर थोड़ा सा पक गया रहा। तो इसको इस तरीके से फ्राई करके बनाना तो और अच्छा लगता है। तो देखिए जैसा भी खाते पीते हैं तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, तो इसमें कोई छिपाने वाली बात नहीं है। वैसे बहुत पहले कमेंट आया रहा कि आप खाते हैं, मतलब खाते हैं इस चीज़ को, लेकिन अब दिखाते नहीं हो, शेयर नहीं करते हैं। तो ऐसी कोई बात नहीं है। चिकन भी खाते हैं, फ़िश भी। अच्छा फ़िश भी उस पर भी कमेंट था कि आप फ़िश नहीं खाते क्या? तो देखिए हम सब चीज़ खाते हैं, पर क्या है ना, अब जैसे कि मैं वीडियो बनाती हूँ ना तो फिर बहुत से लोग इसमें ऐसे भी होते हैं जिनको अच्छा भी नहीं लगता और किसी को अच्छा लगता है। लेकिन आप लोग मेरी बात को समझिएगा, थोड़ी सी समझने की कोशिश करें। हाँ अब इसमें सभी तरह के लोग हैं तो जिसको जो देखना होता है, जो नहीं भी देखना होता है, लेकिन मैं क्या करूँ, सबके तरीके से मुझे वीडियो बनानी होती है। तो आप लोग बस मेरी बात को समझें। तो सब चीज़ खाती हूँ मैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मैं फ़िश भी खाती हूँ, अंडे भी खाती हूँ, चिकन भी खाती हूँ, तो मटन भी आ, मतलब आता है तो वो भी खा लेते हैं। जो चीज़ शुरू से खाई होती है तो फिर सब खाते हैं, ऐसा कोई नहीं है। और ये तो बनता ही रहता है, हफ्ते में तीन भी आ, तीन दिन ज़रूर से ही बनता है हमारे इधर। तो ऐसा हो जाता है, तीन से चार दिन ऐसे हो जाता है लगभग। तो खाते हैं, <laughs> बस ये है कि अच्छा नहीं लगता आप लोगों को तो नहीं दिखाती हूँ। तो बस इस तरीके से मैं वीडियो करके बनाती हूँ, तो आप लोग समझेंगे थोड़ी सी मेरी इस बात को। और गुड मॉर्निंग, अभी सुबह का टाइम है, नेक्स्ट मॉर्निंग हो गई है। वीडियो मैंने कंटिन्यू नहीं किया था, खाना खाया था, उसके बाद कुछ भी नहीं किया। और अभी मैंने बनाई है चाय, तो मैंने अपने हस्बैंड को दे दी है क्योंकि वो अंदर बैठे हुए हैं और यहाँ पर मैं पी लूँगी।
Hello everyone, welcome to my channel. अभी है मॉर्निंग का टाइम, तो मैंने अभी चाय बनाई है और यहाँ पर चल रही है खाना बनाने की तैयारी। तो मैंने सारी चीज़ें निकाल कर रखी हुई हैं। और मैंने टमाटर लिए हैं और आलू आलू मैंने आधा लिया है। और क्या बना रही हूँ, तो मैं बना रही हूँ पालक, जो मैंने रात को बॉईल करके इसको उबाल कर रखी हुई है, तो ये मैं बनाऊँगी। हाँ, पीस कर बनाऊँगी इसकी। हाँ, जैसे पनीर, पालक पनीर बनता है ना वैसा, पर पनीर नहीं डालूँगी, आलू डाल रही हूँ। और चाय अभी बनी है सुबह की, और अभी बज गए हैं सुबह के आठ। चलिए आठ बज गए हैं और बहुत अच्छी धूप आज निकली है। धूप तो रोज़ ही निकल रही है। चलिए थोड़े से मैं आ गई ऊपर पेड़ पौधे देखने। और ये देखिए नया वाला गुलाब, ये मैंने कटिंग से लगाया था और देखिए कितने सारे आ रहे हैं इसमें। एक ये और एक ये, ये पता नहीं क्या हो गया इसको। अच्छे चल रहे हैं सारे पेड़ पौधे, सारे अच्छे चल रहे हैं। इसमें तो आते ही रहते हैं फूल बहुत सारे।
और ये देखिए, यहाँ पर मैंने थोड़ा सा चेंज किया है, सारा खाली कर दिया है कल। वहाँ पर भगवान जी मैंने जमा दिए हैं। और सोच रही हूँ आज इनको तोड़ लेती हूँ करेलों को, क्योंकि ये मुझे नहीं लग रहा कि बड़े हो रहे हैं, इतने ही रहेंगे। तो इनको तोड़ ले रही हूँ। वैसे और लग रहे हैं कहीं कहीं, पर जितने लगे हैं ना उतने मैं तोड़ लूँगी। सब्जी के लिए तो निकल ही जाएँगे। ये देखिए लगे हैं, अच्छे यहाँ भी लगे थे। सूख रहा है क्योंकि ये पेड़ ना सूख रहा है करेले का, इसलिए मैं तोड़ लूँगी। और ये देखिए गेहूँ, गेहूँ धोए थे ना मैंने, तो कुछ उसमें कचरा निकला था तो मैंने इसमें डाल दिया, तो ये हो गए। ऐसे ही कचरा ही है। ये लगाया था, ये भी हो गया। देखिए कितना अच्छा चल रहा है। चलिए चलते हैं नीचे, चाय पियेंगे।
तो मैं थोड़ा सा घूम कर आ गई और अब मैं बनाने लगी हूँ खाना। तो बस मैंने फटाफट से जो पालक की साग है उसको तो मैंने रात को ही बॉईल कर लिया था। थोड़े से कुछ काम ऐसे हैं जो मैं रात में ही कर लिया करती हूँ, क्योंकि अभी मैं काम करने लगी हूँ ना तो टाइम ज़रा कम होता है, तो इस वजह से मैं कुछ काम करके रख देती हूँ। जो भी मुझे बनाना होता है तो उसकी तैयारी मैं कर लेती हूँ। और यहाँ पर मैंने वही जो थोड़ा सा लहसुन है वो पाउडर डाला था, हींग डाला है थोड़ा सा एक चुटकी, और बड़े साइज़ के आलू थे इसीलिए मैंने आधा आलू लिया है। बहुत ही बड़ा था, मतलब पाव भर के करीब एक आलू रहे, इतने बड़े बड़े आलू मिल रहे थे तो हम फिर मैंने हाँ ले लिए, तो फिर आधा ही डाला है मैंने। और आलूओं को अच्छे से फ्राई कर लूँगी, फिर उसके बाद उसमें पालक की जो साग है वो मैं डाल दूँगी। पालक की साग में मैंने कच्चे टमाटर, हरी मिर्चें, अदरक और जो पालक की साग है वो डालकर मैंने पीस लिया था। और इसकी रेसिपी शायद शायद नहीं, यकीन से कह रही हूँ, मेरे चैनल पर है, इसलिए मैंने वैसे शेयर कर ही दिए आप लोगों से, पर मेरे चैनल पर है। और इस तरीके से मैं बनाती हूँ तो बहुत ही अच्छी बनती है और चावल के साथ बहुत अच्छी लगती है।
खाना बन गया है और यहाँ पर चावल भी बन ही गए हैं और सब्जी भी बन गई है पालक की। इसे इस इसको ना इतना पकाना है, ये जो ग्रीन ग्रीन दिख रही है ना तो ये नहीं दिखेगी क्योंकि मैं तब तक पकाऊंगी। और जब तक ये पकती रहेगी ना तो मैं अपना जो और भी काम है ना नहाने का वो कर लूँगी। और आधा घंटा हुआ है, इतने में खाना भी हो गया है तैयार।
थोड़ी सी बात करने बैठ गए थे, इसीलिए लेट हो गया, नहीं तो और जल्दी हो जाता। क्योंकि सारी चीज़ें तो मैंने तैयार करके रखी थी। बस इसको पकने में ही टाइम लगना है। इसकी मैंने रेसिपी आप लोगों से इसीलिए शेयर नहीं की ज़्यादा। वैसे शेयर ही हो गई है, लेकिन क्योंकि ये मैं कई बार बना चुकी हूँ, आप लोगों को मेरे चैनल पर मिल जाएगी। तो मैं बहुत ही सिंपल सी ऐसे पालक पनीर टाइप का बना लेती हूँ। मतलब पनीर नहीं डाल रही हूँ बार बार बोल रही हूँ, आलू डाल रही हूँ। तो क्योंकि हम लोगों को ज़्यादा पसंद नहीं है वैसा उसमें पनीर डाल के, इसलिए सिंपल सा ही बना रही हूँ और अच्छी लगती हैं ऐसे भी। और चावल भी देखिए गंजी में हो गए हैं पत्ती। इसमें चावल बनाने में ना एक बहुत अच्छा रहता है क्योंकि है ना गंदा नहीं होता। कुकर में बनाती हूँ ना बहुत गंदा हो जाता है, अच्छे भले इसमें बन जाते हैं। तो चलिए ये पकती है, जब तक आती हूँ मैं नहा कर रेडी होती हूँ, फिर आप लोगों से मिलती हूँ थोड़ी देर से।
मॉर्निंग का जो काम है मेरा सारा कंप्लीट हो गया है और बस अभी मैंने नहा भी लिया है, इतने में मेरा सारा काम हो गया है और अभी बज रहे हैं सुबह के नौ। तो सही रहता है सुबह के जो सारे काम हो जाते हैं, काम के चक्कर में ना तो सही रहता है, फ्री हो जाती हूँ फिर मैं। यहाँ पर मैं पूजा पाठ कर रही हूँ थोड़ा सा और थोड़ा सा मतलब इनका भी आशीर्वाद लेना ज़रूरी है। तो थोड़ी सी दिया बत्ती कर दूँगी, अभी जल चढ़ा रही हूँ तो बस यहाँ पे अच्छे से उनको धो दूँगी और अच्छा लग रहा है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ही ठीक ठाक कर लिया है और महादेव जी को तो मतलब हरियाली बहुत पसंद है, इसीलिए मैंने आम के नीचे इनका जो है स्थान है वो बना दिया है अभी के लिए, फिर बाद में तो पता नहीं, फ़िलहाल मैंने बना दिया है। तो अच्छा लगता है अब यहाँ पर सामने रखे रहते हैं। तो बस पूजा पाठ करूँगी, उसके बाद हम निकलेंगे और फिर उसके बाद आकर फिर खाना पीना खाते हैं और काम करने बैठ जाते हैं। दिन भर का ऐसा ही रूटीन चलता रहता है, सेम जो मेरा रोज़ का रहता है, क्योंकि काम जो रहते हैं ना तो वो मॉर्निंग में ही ख़त्म हो जाते हैं और शाम को ही फिर करने होते हैं। तो दिन भर का ये, दिन भर और फिर यही रहता है मेरा जो पापड़ बनाने का काम वो रहता है। तो दिन भर कोई काम नहीं करती फिर, मतलब पापड़ का रहता है। सुबह शाम मेरे सारे जो काम है वो कंप्लीट हो ही जाते हैं। यहाँ पर मैं जाने की तैयारी कर रही थी तो बस मैं जा रही हूँ और उसके बाद आकर फिर दोपहर में जो भी होगा थोड़ा सा शेयर करूँगी।
पढ़ाई कर रहे कितने बज गए कार्तिक? एक बज गए है ना? ये क्या बनाए हैं देखो ज़रा। कार्तिक ने नया टाइम टेबल बनाया है और टाइम टू टाइम पढ़ाई होती है, मतलब एक भी दिन में से नहीं होता है ना कार्तिक?
कल हो गया था, परसों हो गया था, नरसों हो गया था।
नहीं, रोज करते हो, हम झूठ नहीं बोल रहे। रोज एक पाठ, है ना?
जेवन जेवर डैश
रोज एक पढ़ाई करता है।
जेवर डैश।
और यहाँ पर कार्तिक की पढ़ाई चल रही है और थोड़ा सा मैं लेट गई हूँ तो थक जाती हूँ ना तो बीच बीच में हम लोग लेट जाते हैं। हाँ कमर दर्द होने लगती है झुके झुके। और कार्तिक भी एक घंटा टाइम देने लगा है तो वो पढ़ता रहता है यहीं पर बैठकर मेरे साथ। हाँ पढ़ाई भी हो जाती है, होमवर्क वगैरह जो भी है। तो आज का वीडियो यहीं पे एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी को पसंद आएगा। प्लीज़ पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.